हेलो दोस्तों, KLD CLASSES में आप सभी का स्वागत है। इस समय देखा जाए तो भारत और नेपाल के बीच में तनाव बहुत ही अधिक बढ़ चुका है। इसी से रिलेटेड आज हमारा टॉपिक है कि जब से विवाद शुरू हुआ है भारत और नेपाल के बीच में, तब से अगर देखा जाए जो Nepali Gorkha भारत में रहते हैं उनकी क्या स्थिति है, उनके व्यवहार में कैसा बदलाव आया है, कहाँ पे समस्याएं आ रही हैं और आने वाले समय में और क्या प्रॉब्लम हो सकती है। जैसा कि आप सभी को पता है कि इस समय इस संकट की घड़ी में नेपाल देश अपने पड़ोसी देश भारत की कौन सी परीक्षा ले रहा है, लेकिन इस परीक्षा में परीक्षा लेने वाला ही फेल साबित हो रहा है, क्योंकि बिना विवाद के विवाद खड़ा करना किसी न किसी प्रकार अपने समाज, अपने जाति, अपने धर्म, समुदाय और कुल मिलाकर अपने देश का नुकसान हम करते हैं और बाद में खुलकर कहते हैं कि मेरा देश कब विकसित होगा, कब गरीबी से मुक्त होगा। ऐसा हर देश के साथ समस्याएं होती हैं। सोसाइटी में आते जाते समय प्रतिदिन नमस्ते करने वाला, खुश मिजाज रहने वाला एक चौकीदार इस समय जीत बहादुर गुरंग इन दिनों चुप सा है। लगता है कि किसी अव्यक्त अर्थात जिसे व्यक्त न किया जा सके उस दर्द से वह गुजर रहा है। अपनी हंसमुख टीका टिप्पणी और भोले कौतूहल से गुदगुदा देने वाले उस शख्स के दिल की जुबान है उसकी उदासी आंखें जो यह पूछ रही हैं कि साहब ये क्या हो रहा है, जो सदियों से कभी भी ऐसा नहीं हुआ भारत और नेपाल के बीच में, वो पिछले दो से तीन सालों में इतना अधिक देखने को मिल चुका है। दरअसल जीत बहादुर गुरंग भारत देश में फैले हुए लगभग 50 से 60 लाख बताया जाता है कि Nepali भारत में रहते हैं, तो 50 से 60 लाख Nepali नागरिकों में से एक आपके हैं जीत बहादुर गुरंग, जो भारत में रहते हैं और काम करते हैं तथा जिनके मन में ना तो कभी अपनी जन्मभूमि और कर्मभूमि में कोई अंतर समझ में आया और ना ही कभी भारत भूमि छोड़ने का विचार आया। लेकिन Nepali प्रधानमंत्री kp sharma oli एक के ऊपर एक आरोप भारत के ऊपर लगाए जा रहे हैं, जैसे भारतीय हिंदी भाषा को गलत बताया और संसद में प्रतिबंध लगा दिया। आपसी राजनीतिक संकट वहां पे बहुत ही अधिक देख रहे हैं कि पॉलिटिकल क्राइसिस इस समय चल रहा है। इसके साथ भूमि को लेकर विवाद, Nepali संसद में संविधान संशोधन, बॉर्डर पर आपसी झड़प, आशंकाओं के कोहरे में हेलीपैड व रास्तों का निर्माण, भारतीय स्त्रियों की नागरिकता पर नए कानून बनाना और अभी ताज़ा खबर ये आ रही है कि नेपाल द्वारा चीन को अपनी ज़मीन भेंट करने जैसी खबरें उन्हें अपने भविष्य के लिए जितना चिंतित करती है, उससे कहीं अधिक उन्हें दोनों देशों के आपसी ऐतिहासिक रिश्तों का लंबा इतिहास जो आपस में बांधे रखने का काम करता है। पर इसका ये मतलब नहीं है कि खुली बॉर्डर लाइन व पासपोर्ट वीज़ा की ज़रूरत नहीं होती है। दोनों देशों में इधर से लोग जा सकते हैं, उधर से भी आ सकते हैं। इसके साथ ही दोनों ही देशों में एक समान हिंदू धर्म है। मेजोरिटी में देखा जाए तो दोनों ही देशों में हिंदू की संख्या अधिक है।
सिर्फ हिंदू धर्म ही नहीं, बौद्ध धर्म भी समान है। भारत देश जिस बौद्ध धर्म की जन्मभूमि है, उसके प्रवर्तक महात्मा बुद्ध का जन्म स्थान नेपाल में है, तो वहीं इनका निर्माण स्थल भारत स्थित कुशीनगर में है। लेकिन भारत और नेपाल के बिगड़ते संबंध के कारण भारत में रहने वाले गोरखाओं के मन में इस समय डर पैदा हो गया। अब ये डर किस प्रकार है या किस रूप में है, इसको भी हम इस वीडियो में ही जानेंगे। लगभग आज से दो वर्ष पहले अर्थात 2018 में आप सभी को याद होगा कि नेपाल में मधेसी आंदोलन हुआ था, जो भारत और नेपाल के बीच तनाव, रिश्तों में तनाव देखा गया था, वही तनाव आज दोबारा इनके बीच लौट आई है। एक सर्वे के अनुसार अकेले मुंबई महानगर में देखा जाए तो करीब पचास हजार से भी अधिक Nepali गोरखाओं का घर है और भारत के अन्य शहरों से तुलना किया जाए तो सबसे अधिक तो इसी शहर मुंबई में है। इसमें से ज़्यादातर वॉचमैन और खाना बनाने वाले जैसे कामों में लगे हुए हैं। ये गोरखाएं कोकण में रायगढ़, रत्नागिरी और सिंधुदुर्ग के ग्राम अंचल तक फैले हुए हैं। महाराष्ट्र वहीं अगर ये देखा जाए कि महाराष्ट्र राज्य के पूरे शहरों को मिलाकर देखा जाए तो करीब तीन से चार लाख Nepali Gorkha अकेले महाराष्ट्र राज्य में ही रहते हैं। बताया तो ये भी जा रहा है कि मुंबई के गोरखा अधिक शिक्षित हैं और बेहतर काम धंधों में लगे हुए हैं। इनमें से कुछ मध्य और उच्च वर्ग से भी संबंध रखते हैं। जैसे यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल लूंगा, जैसे पहला नाम है गोपी कृष्णा, सितारा देवी, रणजीत बारोट, विनोद प्रधान, सुषमा श्रेष्ठ। इसमें से ये अलग-अलग अपने क्षेत्र से बिलोंग करते हैं, जैसे नृत्य, संगीत, फिल्म। और इसके साथ ही जीतू राय, शिव थापा व सुनील छेत्री जैसे शूटर, बॉक्सर और फुटबॉलर, तो वहीं लक्ष्मण श्रेष्ठ कला जैसे क्षेत्रों से बिलोंग करते हैं। इसके साथ ही Nepali लोग भारत में देखा जाए तो रक्षा क्षेत्र, सुरक्षा एजेंसी और होटल उद्योग में शेफ, कुक व वेटर्स के रूप में कार्य करने के साथ साथ यह गोरखा समुदाय अब व्यापार और उद्योग क्षेत्र में भी पहचान बनाने की कोशिश कर रहा। आप Nepali युवाओं को डॉक्टर, इंजीनियर, साइंटिस्ट व अन्य हाई पोस्ट पर भी काम करते हुए भारत में देख सकते हैं। सबसे बड़ी समस्या क्या है, चाहे हम Nepali हो या भारतीय, हमारे मनों में पहले ही एक छवि बनी हुई है कि अगर कोई Nepali Gorkha है तो वह जरूर वॉचमैन, waiter या मेहनत मजदूरी के छोटे मोटे काम करता होगा। और इस तरह से हम गोरखाओं की सबसे बड़ी विशेषताओं को भूल जाते हैं, जो इस प्रकार है: ईमानदारी, निडरता, कर्मठता, स्वामी भक्ति, देश सेवा और राष्ट्रभक्ति में गोरखाओं का अहम योगदान है। चाहे आप उसे भारत में भी देख सकते हैं, नेपाल में देख सकते हैं, ब्रिटेन में भी देख सकते हैं कि अभी भी Nepali सेना या जो गोरखा हैं वो वहाँ पे अपनी सेवाएं देते हैं। इसके साथ साथ अमेरिका देश भी गोरखाओं की भर्ती करता है, वह अपने देश के साथ साथ अन्य देशों में इनकी नियुक्ति करता है। इतना योगदान किसी भी देश में किसी भी समुदाय का नहीं है जितना एक गोरखा समुदाय का है। हम यह भी भूल जाते हैं कि देश की सशस्त्र सेनाओं के सबसे बहादुर सैनिकों में गोरखाओं की गणना होती है। फिर ऐसा क्यों है कि Nepali Gorkha अपने घरों, पड़ोस और ऑफिस में अपनी पहचान छिपाते रहते हैं? लेकिन खैर अब तो सुधार हो रहा है, पर आप सभी को जानकारी भी होनी चाहिए कि एक समय ऐसा भी था कि यह जो गोरखा समुदाय है, इनके लोग खुलकर Nepali भाषा बोलने और खुलकर अपने त्योहारों को मनाने में संकोच करते थे कि कहीं कोई जान न जाए कि हम Nepali Gorkha समुदाय के हैं। इसके कई उदाहरण हमारे सामने आते हैं। इसी क्रम में भारतीय गोरखा एकता संघ के जो ज्वाइंट सेक्रेटरी रोहित प्रधान का कहना है कि कई बार तो ऐसा होता है कि हमें लोग चाइनीज़ कहकर पुकारते हैं। जहां तक नागरिकता की बात है कि जो गोरखा लोग हैं जो भारत में रहते हैं उनकी नागरिकता की बात है, तो वह भारत में बसे गोरखाओं की चिंताएं समय समय पर जारी सरकारी घोषणाओं से अब दूर हो चुकी है। लेकिन असम के साथ साथ कई राज्यों में नागरिकता को लेकर उठ रहे सवालों के मामले में इस मामले को विदेशी ट्रिब्यूनलों में भेज दिया गया है। इस पर भारतीय केंद्रीय गृह मंत्रालय का यह बयान आया है कि अगर कोई गोरखा भारत में रह रहा है और उसके पास अपनी Nepali नागरिकता सिद्ध करने के लिए जरूरी दस्तावेज है तो उसे अवैध प्रवासी के रूप में नहीं माना जाएगा। जैसे वो नेपाल में रह सकता है, सारी सुविधाएं, सारे जो सरकारी सुविधाएं होती है उसका लाभ लेता है, उसी प्रकार वह भारत में भी सरकारी सुविधाओं का जैसे एक भारतीय नागरिक प्राप्त करता है जो सुख सुविधाएं, उसका हकदार एक Nepali व्यक्ति भी है। आप सभी को याद भी होगा कि 1950 में भारत व नेपाल के मध्य में एक मैत्री और शांति संधि की गई थी। इसके तहत यह तय किया गया था कि Nepali नागरिकों को भारत देश में भारतीय नागरिकों के बराबर ही सुविधाओं का लाभ दिया जाएगा, चाहे नौकरी के बारे में या एक स्थान से दूसरे स्थान जाने की बात हो या जमीन जायदाद खरीदने या रखने की बात हो। एकदम ऐसा ही समझौता भारत ने भी नेपाल के साथ किया था कि जैसे आप हमारे नागरिकों को सुख सुविधाएं देंगे वैसा ही हम आपको भी ऐसी ही सुख सुविधाएं आपके नागरिकों को देंगे। इसके साथ ही भारतीय सेना में इस समय अगर मैं बात करूं आंकड़े के साथ, आपको याद होना चाहिए कि इस समय अगर देखा जाए तो भारतीय सेना में करीब बत्तीस हजार गोरखा सैनिक अपनी सेवाएं दे रहे हैं और लगभग तीन हजार करोड़ रुपए पेंशन के रूप में हर वर्ष लगभग एक लाख पच्चीस हजार रिटायर गोरखा सैनिकों को भारत सरकार की ओर से दिया जाता है या खर्च किया जाता है। भारत सरकार हर वर्ष लगभग तीन हजार Nepali छात्रों को स्कॉलरशिप देती है। एक रिपोर्ट के अनुसार ये भी बताया गया था कि भारत में जितने भी विदेशी छात्र पढ़ते हैं, छोटे-छोटे देशों से पढ़ने के लिए आते हैं, उसमें से अगर सौ परसेंट में देखा जाए तो करीब छब्बीस परसेंट जो छात्र होते हैं वो नेपाल देश के ही होते हैं। लेकिन वर्तमान में चल रहे विवाद बहुत ही गंभीर मसला है। इस संबंध में कोई भी कदम उठाने से पहले दोनों ही देशों की सरकार को सोचना होगा कि आने वाले समय में इसका रिलेशन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। इस समय जो क्षेत्रीय राष्ट्रवाद को लेकर जो बयानबाजी हो रही है, क्या यह दोनों ही देशों के संबंधों के खिलाफ है या इसका फायदा पहुंचाएगा या नुकसान, इसका आकलन जरूर करना ही करना होगा। क्योंकि हमें भी पता है और आप सभी को भी पता है कि न ओली ज़िंदगी भर पीएम रहेंगे नेपाल के और न और न ही मोदी जी ज़िंदगी भर भारत के प्रधानमंत्री रहेंगे। लेकिन जनता के मन में ये विवाद अगर भर गया या बैठ गया मनों में तो उसे दूर करने में हजारों साल भी कम पड़ जाएंगे। जैसे कई एग्जाम्पल हमारे सामने हैं, जैसे इंडिया पाकिस्तान का आप देख सकते हैं कि पिछले सत्तर सालों में कई बार सुधार करने की कोशिश की गई लेकिन कभी भी नहीं आया। चाइना और अमेरिका का रिलेशन देख लीजिए, नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया का रिलेशन देख लीजिए, जापान चाइना का रिलेशन, ऐसे ही कई और देशों के एग्जाम्पल आपके सामने भी होंगे कि जहां पर एक बार विवाद होने के बाद दोबारा वो उस तरह का रिलेशन नहीं हो पाया जैसा एक रिलेशन पड़ोसी के बीच में होना चाहिए। इसके साथ ही अगर तनाव और अधिक बढ़ता है भारत और नेपाल के बीच में, जैसा आप सभी को पता है कि तनाव तो कम हो नहीं रहा, तनाव और प्रतिदिन ऐसे ऐसे बयान आ रहे हैं दोनों देशों की ओर से, जिससे तनाव कम होने के स्थान पर तनाव और कई गुना बढ़ रहा है। दोनों ही देशों में तो अवैध प्रवासी, जाली मुद्रा, ड्रग्स और मानव तस्करी जैसे खतरों के कारण दोनों ही देश परेशान हो सकते हैं अगर ये विवाद और अधिक दिन चलता है। और भारत में रह रहे गोरखाओं को इन सभी बातों का पूरी तरह से एहसास है कि अगर ऐसा होता है तो जो समस्याएं आएंगी वो किसी एक देश के लिए नहीं आएंगी, न तो भारत उससे परेशान होगा न नेपाल, बल्कि दोनों देशों की जो जनता है, दोनों देशों की सरकार है, वो सबसे अधिक प्रभावित होगी इन समस्याओं के कारण से। तो ये थी हमारी आज की सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि भारत में अगर देखा जाए तो गोरखा तो बहुत ही पहले से रहे, लेकिन इस तनाव के बाद से मैंने बात किया कि इस तनाव की बात से उनकी स्थिति क्या है, क्या है उनके मनों में और क्या संभावनाएं लगाई जा रही है आने वाले समय में अगर ये विवाद अधिक दिनों तक चलता है। आपकी क्या राय है इस वीडियो के बारे में, आप इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। इसी प्रकार से बने रहिए, बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLASSES की ओर से धन्यवाद।